जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, इन मॉडल्स की बिना आप इंगलिश बोली नहीं सकते हैं, ऐसा इसलिए क्योंकि ये 12 मॉडल्स ऐसे मॉडल्स हैं जो आप यूज करेंगे अपनी डे टो डे कॉन्वसेशन में, चाहे आप घर पर इंगलिश बोल रहे हैं, अपने दोस जो मॉडल्स अच्छे से एक्स्प्लेंड किये हुए हैं, और लास्ट में मैंने आप लोगों के साथ में एक्सरसाइस भी शेयर की हुई है, ताकि आप इनको पढ़ कर सके इन एक्सरसाइस को या फिर बोल सकते हैं, आप इनको अच्छे से सीख सके या फिर प्राक्टिस कर सके जब भी में models को explain करूंगी तो में हिंदी में काफी सारे sentences बोलूँगी जो आप लोगों को मेरे साथ translate करते चलना है इससे यह benefit होगा कि आप जो models अभी सीखेंगे आप उनको use भी कर पाएंगे और आप बैल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आपको इसी तरह की वीडियो को स्टार्ट करते हैं यहाँ पर सबसे फर्स्ट मोडल जो आपको दिया हुआ है वो दिया हुआ है कैन के identification होती है सकता है मतलब हिंदी में ऐसे sentences आपको बनाने हैं जिसके last में सकता है सकती है या फिर सकता है आता है जैसे की वह जा सकती है हम इस काम को कर सकते हैं आप मेरी मदद कर सकते हो या फिर हम practice कर सकते हैं वह इसे समझ सकती है तो जब भी हम किसी काम को कर सकते हैं हमें यू कर देना है हो सकता हो कि इसका आपको आता हो लेकिन आगे आपको कई ऐसे मॉडल्स मिलेंगे जो कि बहुत सदा यूसफुल है और इनके बिना पॉसिबल ही नहीं है कि हम किसी से इंग्लिश में कॉन्वसेशन कर ले तो चलिए गई देखते इनके सेंटेंस कैसे बनेंगे एक चीज़ा आपको ध्यान रखने ही वह यह कि आप सबसे पहले इन लोगों को इन मॉडल्स को ग्रूप में डिवाइट कर ले ग्रूप वन ग्रूप सेकंड और ग्रूप थर्ड इनके साथ मैं आपको सभी के साथ वर्प की फॉर्स फॉर्म लगानी है ना तो आपको सेकेंड कुछ इस तर ऐसे बनेगा रोहन कैन कम हीर ओके रोहन यहां आ सकता है तो देखिए रोहन हमने लगा दिया देन हमने कैन लगाया और हमने लगा दी वर्प की फॉर्स फॉर्म तो इन सभी के पहले आप सब्जिक्ट करेंगे यह मॉडर्स लगाना है और आपको लगा देनी ह वर्प की फॉर्स फॉर्म तो रोहन कैन कम हीर मतलब रोहन यहां आ सकता है मैं इस काम को कर सकती हूँ तो I can do this work I can do this work मैं समझ सकती हूँ I can understand मैं लिख सकती हूँ I can write तुम वहां जा सकते हो you can go there तुम वहां जा सकते हो तो गई जमरा सेंटेंस बन जाएगा you can go there तो आप द यूज करना है कैसे की can use होता है प्रेजन की अबिलिटी को पैसिटी और पावर को बताने के लिए इसी तरह अगर आप ये सारे काम पास्ट में कर सकते थे तो आपको उसके लिए यूज करना है कुड़ और को के साथ आपको वर्प की फर्स फॉर्म लगानी है जैसे माली ज संटिंस बनाये कि रोहन यहां आ सकता है तो आपने कहा रोहन चाहिए अब माली छी अगर आपको बूलना की रोहन fan कुड़ कम इसी तरह से आपको बोलना हो वह जा सकता था he could go वह लिख सकता था he could write वह practice कर सकती थी she could practice मैं इस काम को कर सकती थी I could do this work के जिसके अलवा के हिंदी वाले sentences में अगर आ रहा है सका सकी सके या फिर पाया या फिर पाय जब हम किसी काम को कर सके या फिर कर पाए पास्ट में तो भी कुड का यूज होता है जैसे वह गाना गा पाई, मैं इंगलिश बोल पाई, वह लिख पाया, मैं इस काम को कर सकी कुछ भी तो आपको उसके लिए भी कुड का यूज कर देना है जैसे कि वहां मेरी मदद नहीं कर पाई, she could not help me, she could not help me, रोहन यहां नहीं आ पाया, या फिर रोहन यहां नहीं आ सकता था, दोनों ही situation में हम लोग could का यूज़ करेंगे, अब देखिए जो could है वो V3 के साथ भी use होता है, जहां पर हम could have लगाते हैं, लेकिन वहां situation अलग होती है, वो model भी अलग है, तो उसको हम लोग अलग पार्ट में cover करेंगे, अभी हम ऐसे model देख रहे हैं, जिन में हमें work की only first form का use करना है, तो देखिए सकता था, सका या फिर पाया, सभी के लिए हम लोगों ने क्या लगा दिया, could लगा दिया, कैस इसी के लिए future में जब हम किस या फिर आफ future में कर सकेंगे, जैसे वहाँ English बोल सकेगी, तो she will be able to speak English, अब देखिए, आपको बोला हो, रोहन गाना गा सकेगा, तो हम यहाँ पर sentence बनाएंगी, रोहन will be able to, यह देखिए, सकेगा रहा है, इसलिए हमने लगा दिया, will be able to, तो रोहन will be able to sing a song, मतलब रोहन गाना का सकेगा, मैं आपकी मदद कर पाऊंगी, सकेगा, सकेगा या फिर पाएगा आए, तीनों, दोनों सिचुएशन में आपको will be able to का यूज कर देना है, तो मैंने कहां मैं आपकी मदद कर पाऊंगी, तो I will be able to help you, clear, तो will be able to use होगा, future क ability, capacity और power को शोग करने के लिए, तो आप ध्यान रखे, can use होगा present में, could use होगा past में, and will be able to use होगा future में, जब हम future में किसी काम को कर सकेंगे, या फिर कर पाएंगे, अब गैस देखिए, अगर आप इनका negative बनाना चाहते हैं, तो negative के लिए, आपको simply use कर देना है, model work के बाद म not, okay, यहाँ could के बाद में आप not add कर देंगे, यहाँ will be able to दिया है, तो आपको will के बाद में not लगा देना है, मतलब आपका sentence कुछ इस तरह से बनेगा, जिसे I will not be able to, तो देखिए, आपने not कहां लगाया, will के बाद, okay, जब भी helping verb आपकी एक से ज़्यादा होती है, तो के बाद not लगा देना है, आपका यह sentence negative में convert हो जाएगा, हिंदी identification सेम रहेगी, जिससे वह यहाँ नहीं आ सकती है, she cannot come here, वहाँ English नहीं बोल पाया, या फिर वहाँ English नहीं बोल सकता था, तो he could not speak English, he could not speak English, वहाँ English नहीं बोल सकेगा, तो he will not be able to speak English, will के बाद हमें edit कर देन है, not clear, चले कैस आगे बढ़ते हैं, देखिए, should यहाँ पर दिया हुआ है, should की identification चाहिए, इस पर मैंने वीडियो भी कुछ दिन पहले ही, एक दो दिन पहले upload किया था, जिसमें हमने सारे uses देखे थे, should के, आपने उस वीडियो को कफी appreciate किया, उसके link आपको description में मिल चाहिए, should को अलग-अलग तरह से कैसे use करते हैं, तो अगर आपने वीडियो नहीं देखा है, आप उसे एक बार जरूर देख लेए, इसमें वर्ब का आना जरूरी है, आप ऐसा नहीं बोलेंगे, मुझे pen चाहिए, मुझे copy चाहिए, आपको कुछ सला देना है किसी व्यक् हमें cricket खेलना चाहिए, तो हमें आ रहा है, तो हम sentence बनाएंगे we, then हमें लगा देना है should, तो we should play cricket, मतलब हमें cricket खेलना चाहिए, अगर हमें बोलना हो कि उसे यहां आना चाहिए, उसे में he भी हो सकता है, she भी हो सकता है, मैं अभी नहीं पता हम कुछ भी ले सकते हैं, then हमें लगा देना है should, so she should come here, मतलब उससे यहां आना चाहिए, clear तो हम लोग चाहिए बोल रहे हैं, इसे लिए हम लोग use कर रहे हैं should का, आपको समझना चाहिए, तो you should understand, आपको ध्यान देना चाहिए, you should pay attention, कैसे कि इसके बाद में हमारा चो next model है, वो दिया हुआ है must, must की हिंद जरूर भी लग जाता है, जब आप किसी को strongly suggest कर रहे हैं कि तुम्हें ऐसा जरूर करना चाहिए, तुम्हें ऐसा करना ही चाहिए, तो वहाँ पर हम लोग must लगा देंगे, जैसे मैंने आपसे कहा, आपको practice जरूर करनी चाहिए, या फिर आपको practice करनी ही चाहिए, तो हमारा sentence क्या बनेगा, you must practice, आप simply advisor है, should लगा देंगे, आप strongly suggest कर रहे है, तुम्हें ऐसा जरूर करना चाहिए, तुम्हें ऐसा जरूर जरूर जाना चाहिए, तुम्हें उसकी मदद जरूर करनी चाहिए, या फिर तुम्हें उसकी मदद करनी ही चाहिए, simply हम लोग बोलेंगे must, ज तुम्हें पढ़ाई जरूर करनी चाहिए, या फिर तुम्हें पढ़ाई करनी ही चाहिए, तो यह आपका should हो गया, must हो गया, अब अगर हम ought to की बात करें, सुगज आप देखेंगे कि हाँ पर ought to की हिंदी identification भी होती है, चाहिए, अब यहाँ पर should और ought to दोनों चाहिए के यूज हो रहा है, जो should है, इसके identification भी चाहिए, और ought to की identification भी चाहिए, तो जो दोनों structures हम लोग यूज करेंगे, वो advice के लिए यूज करेंगे, लेकिन ought to आपको use करना है, जब बात होगी, कुछ moral obligations, कुछ नेतिक करता है या फिर अच्छी बातों के लिए आपको ought to का use करना है, should जो है, वो अच्छी बुरी दोनों advice के लिए हो जाता है, सर्फ इतना सा अंतर है, बाकी दोनों model Sam है, जैसे माली जो मैंने आप से कहा, आपको मंदीर जाना चाहिए, you ought to go to temple, आपको बढ़ों की respect करनी चाहिए, you ought to respect elders, ओके, या फिर you obey your parents, मतलब आपको आपकी parents की अग्या का पालान करना, तो यहाँ पर should और ought to, दो model verbs दिया, आप दोनों में से कुछ भी use कर सकते हैं, चलिए बागे बढ़ते हैं, यहाँ पर दिया हुआ है, has, have to, identification है ना है या फिर पढ़ता है, यह काफी जादा use होता है हमारी day to day conversation में, आपने ऐसे sentences सुने होंगे, जै आप अपनी compulsion को show कर रहे हैं, अपनी मजबूरी को show कर रहे हैं, कि आपको ऐसा करना पड़ता है मजबूरी में, तो आप यहाँ पर यह वाला structure use करेंगे, या फिर अगर आप शो कर रहे हैं अपनी necessity, अपनी जरूरत को, कि आपको ऐसा करना है, जैसे मुझे English सीखना है, मु जैसे he, she, it या फिर किसी का भी नाम आ रहा है, तो हम इनके साथ में लगाएंगे has to, लेकिन अगर हम बात कर रहे हैं, है I, we, you and they, तो guys हम लोगों को use करना है, have to, ठीक है, तो singular subject के साथ has to, plural subject के साथ में आप लोगों को लगा देना है, have to, identification clear है, ना है या फिर पढ़ता है, माले जी मैंने कहा, मुझे वहाँ जाना पढ़ता है, तो I have to, वीवर लगा देंगे, I have to go there, मुझे English बोलना पढ़ता है, I have to speak English, उसे market जाना है, देखिए ना है भी identification है, उसे market जाना है, तो he has to go to market, रोहन को English सीखना है, तो रोहन has to learn English, रोहन has to learn English, किसी काम को हमें करना है, ठीक है, जैसे मैंने कहा, मुझे practice करना है, I have to practice, मुझे गाना गाना है, I have to sing a song, हमें सुबर जल्दी उठना पढ़ता है, देखिए पढ़ता है भी identification है, तो हमारा sentence क्या बन गया, we have to wake up early in the morning, we have to wake up early in the morning, सुबर जियान रखेंगे, आपकी has of to हमें यूज करना है, ना है या पढ़ता है के लिए, तो ये तो यूज हो गया present में, इसी का जो past होता है, ना था या फिर पढ़ता था, ये यूज हो जाएगा past में, और past में आप सभी के साथ had to का यूज करेंगे, जैसे मुझे वहाँ जाना था, या फिर मुझे वहाँ जाना पढ़ता था, मुझे practice करना था, मुझे लिखना था, या मुझे लिखना पढ़ता था, सारी situation में आप had to लगा देंगे, जैसे मुझे लिखना पड़ता था तो I had to write मुझे बोलना पड़ता था I had to speak मुझे यहाँ आना पड़ता था या मुझे यहाँ आना था तो भी हमारा sentence बनेगा I had to come here मुझे गाना गाना था I had to sing a song मुझे sentences बनाने थे I had to make sentences तो यहाँ पर हमने क्या देखा present में has have to past में head जब आप इसी का future बनाएंगे तो future में will have to use हो जाता है identification ना होगा या फिर पड़ेगा मतलब यह हम present के लिए यह हम use करेंगे past के लिए and इसे हम use करेंगे future के लिए हमें future में कुछ करना होगा या फिर करना पड़ेगा जैसे मुझे English बोलना पड़ेगा तो पड़ेगा या देखिए I will have to speak English आपको practice करना होगा You will have to practice आपको वहाँ जाना होगा You will have to go there आपको लिखना होगा You will have to write आपको sentences बनाने होगे You will have to make sentences तो हमें future में कुछ करना होगा You will have to आपको नेक्स्ट ग्रूप था ये भी हमने clear किया हमने देखा किस तरह से ना है ना था और ना होगा के लिए sentences बनते हैं यहाँ पर हमारा next model दिया हुआ यूस्ट तो किया करता था ये शू करेगा आपकी past की habit habit of past मतलब कुछ ऐसे कांग ऐसे actions जो आप पहले किया करते थे लेकिन अब नहीं करते हैं जो आपकी past की habits थी आप अकसर करते थे बट अभी नहीं करते हैं तो ऐसे सारे situations के लिए आपको use to का use करना है जैसे वहाँ cricket खेला करती थी मतलब वो पहले खेलती थी उसकी habit में था वो daily basis पर इस काम को करती थी बट अभी नहीं करती है तो she used to play cricket रोहन practice किया करता था या फिर रोहन practice करता था habit को show कर रहा है हम बोलेंगे रोहन used to practice मैं वहाँ जाया करती थी या फिर मैं वहाँ जाती थी I used to go there सुगे simple है जब भी आप past में कुछ करते थे आपकी habits थी बट अभी नहीं है तो आप वहाँ पर used to का use करेंगे गेस नेक्स मोडल दिया हुआ है हमारा need to need to show करेगा जरूरत है मतलब आपको किस काम को करने की जरूरत है ये बतायेगा need to जैसे मुझे वहाँ जाने की जरूरत है I need to go there मुझे बोलने की जरूरत है I need to speak उसे यहाँ आने की जरूरत है तो he needs to come here clear तो जब भी हमें कुछ करने की जरूरत है हम वहाँ पर लगा देंगे need to गेस हमारा जो last model है वो होता है dare to इसके अलावा भी काफी models है लेकिन अभी हम लोग 12 complete कर रहे है जो की basic में आते है बहुत ज़्यादा use होता है इससे काफी सारे models है जिसको हम अलग पार्ट में complete करेंगे so dare to का जो हिंदी identification होती है वो होती है हिम्मत है लेकिए जब भी आप में किसी काम को करने की हिम्मत है तो आप वहाँ पर dare to का use कर देंगे जैसे की मुझे में पढ़ाने की हिम्मत है या फिर मुझे में लिखने की हिम्मत है या फिर जो भी हिम्मत वाले काम है उसमें नदी में तेरने की हिम्मत है उसमें सच बोलने की हिम्मत है उसमें जूट बोलने की हिम्मत है तो जो भी हिम्मत वाले काम रहेंगे वो आपको सारे sentences dare to में बनाना है जैसे कि उसमें यहां आने की हिम्मत है तो he dare to come here मुझे मैं सच बोलने की हिम्मत है I dare to speak the truth clear तो यह वाले जो सारे sentences आप हिम्मत है वाले बनाएंगे गई यह बना देंगे आप अब आपके साथ में मैं कुछ exercise share कर रही हूं जिसमें आपको यही सारे models के Hindi sentences मिलेंगे आपको इनको practice करना है बोल कर भी और लेक कर भी ताकि आप इनको अपनी day to day life में यूज़ कर पाए और अच्छे से सीख पाए गैस अगर वीडियो पसंद आया है तो आप इससे like कर दीज झाल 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